चाइनीज बहु चाइनीज बहु हमारी याद तो है ना आपको? भूले दू नहीं न? हाँ भई, थोड़े देर में ही सही, लेकिन चाइनीज बहु की कहानी आही गई क्या हो रहा ये देश में? चाइना ने तो आतांकी मचा रखा है अरे क्या हो गया? क्यों चाइना को कोस्ता रहता है? भूल मत, तेरी ससुराल चाइना की ही है हाँ मापर ये देखना, लड़ाई, जगड़े, ये बिमारी उपर से ये देश कितना चालाग है? अंदर न जाने क्या क्या करता रहता है? तब ही अंदर से बहू की चिलाने की आवाज आती है अरे क्या हो गया बहू? क्यों चिला रही है? माची, ये देखिए, ये रूस ने ये खुरेन की हालत क्या करती है? उपर से चाइना में दुबरा लग जाओन लग क्या है? माची, अब क्या क्या जाए? आरे तो तुम लगों को क्या परिशानी हो रही है? मैं तो यही नहीं समझ पा रही हूँ तो क्या है न मा, हम लग चाइना जाने के सोच रहे थे सांगसु के भाई की शादी है तो क्या? अरे कौन सा उन लोगों के यहाँ भाई घोड़ी चड़ता है? जो बहन काजल लगा कर नेग लगी माची, उसकी आँखे बाद छट छटी है उसमें याद तो भुटली रह सकती है यह काजो साले की पुटली निकाल कर काजल लगा दो अंधा कहीं का क्या? क्या बोले तो मेरे भाई के बावर में? अरे नहीं नहीं बहु, वो तो बोल रहा था के तुझे नेग मिल जाएगा हाँ, दहन है ना तो उसकी नाई नाई माची, में साब समझ थी यह मेरे भाई का मसाइग बना दिर रहती कितना शीटा है मेरे भाई बहु चिपकली जैसा नहीं नहीं बहु, सीधा गाय जैसा होता है सही पकड़े है माची, तो मेरे भाई की शादी है मैं चाइना जरूर जाँगी तबीपड़ो सना जाती है आरे नहीं नहीं बहु, तो कहीं ना जा हम लोगों का मन कैसे लगेगा तेरे बिना ले बहु, तेरे भाई के लिए ये शौल रख ले, हमारी तरफ से गिफ्ट करते न हाई रे, सब कितने अच्छे हैं मेरी चाइनीज बहु को कितने प्यार से तुम लोगों ने अक्सेप्ट कर लिया सच मैं, बड़ी भागिशाली हूँ मैं कैसी बात कर रही है ये तो हम लोगों के देश की एक खुबसूर्टी है कि हर किसी को दिल से अपना लेते है बस वो भी दिल से हमें अपना समझे कैसी बात कर रही है आंठी जी मेरी ली आप सब सासुमा जैसी ही है मुझे भारत बहुत अच्छा लगता है ये सबसे अच्छा डिश है मेरो भारत महान वैसे भी लटके की शादी जहां होती है वो तो वह які हो जाती है न जी ते रहे बहुस ही बोड़र रही है और तो होती ही पानी की तरह है जो जहां जय से रखे वैसे ही शेप ले लेती है आंटी जी ये थोरसा ज्यादा हो गया समझ नहीं आया नो प्रब्लम बिच्छाय पना कर लाती हूं फिर क्या वो दिन भी आ जाता है जब बेचे बहु को चाइना जाना पड़ता है वहां जाकर बहु का भाई कहता है मिर्बान आ गए मनसाब को बोला कि सब हिंदी में बर्ट करेंगे नहीं तो बिर नराज नराज हो जाएगी हांक्स बॉई हिंदी मेरी भावशो है आप मुझे उससे में बर्ट करना अच्छा लगता है आपने जीचाजी से मिलो उपन तुम अंदर चलो सबी पहु को अंदर लेकर चली जाते हैं लेकिन सांगसु का पती वो तो बेचारा चाइना के सिसुराल की आंगन में अकेला खड़ा रहता है काफी देर तक जब वोई उसे नहीं पूछता तो वो मा को घर पर फोन करता है हाँ बेचा बहुच गया है ना कुशल मंगाल हाँ मा लेकिन सांगसु पता नहीं का है वो तो अंदर गई है तब से बाहर आई ही नहीं कैसे बात कर रहा है तो तू अंदर चला जा तू बाहर क्यों है अरे दामाद है तु मा का उन लोगों ने तुझे बिठाया चाई पानी कुछ नहीं पूछा नहीं ना मा तबी सामने से सांगसु आती है ठ्यो आप अभी तक ठ्यार नहीं हुए और ये बाग लेकर क्यूकंबर से बार आई इसे वाई रख देटे कमरा? कौन सा कमरा? रे क्यासी बात करी हो? जब से तुम अंदर गई हो मैं बाहर ही तो कड़ा हूँ बहु को बहुत हैरानी होती है और गुस्सा भी आता है तब ही उसका भाई और मा आ जाते है और सेंग शू अंदर खाना लग गया है फाले ये बटाओ कि मेरे पटी को किसे ने खाना या पानी क्यों नहीं बूछा वो भारत से सुराल पहली बर आया है वो भी मेरे कहने बर उनके इन सब जो नहीं की देख पीटी तुनी जबरदस्ती जिद में शादी की थी तो हम लोगों ने कर दी लेकिन आप तुम ये शोचो पूरी चाइना में मैं इस इंजिन को अपना डामाड बटाओं शो शोरी हाँ सक्सो और तुम भी चुप रहना नहीं तो वो लोग मेरी शादी तोड़ देंगे ऐसी बात है कोई बात नहीं मैं बाहर होटल में रह लेता हूँ तुम वही करो जो ये लोग चाते हैं कैसी बात कर रहे हो शादी के बात बटी जैशा भी हो जो भी हो पची होता है वैसे भी तुमारे पूरे परिवार ने सब ने बिना सोचे मेरे साथ दिया मुझे अकसेप्ट किया प्यार किया मैं अपने देश में आपको अकिला कैसे छोड़ सकती हो ये हिंडी फिल्म का ड्रामा बर्न करो मैं आप ये बर्दाश्ट ने करूंगी छुप चाप अंदर चलो नहीं तो ये शादी वादी यहीं खतम करके इसे अकिला ही इंडिया जाना पड़ेगा हाई वाल्टेज ड्रामा होने के बाद से ही सारा माहल खराब हो जाता है कि तब एक लड़की आती है मैंने सारव इंतिजाम कर दिया है सांगसु की शादी का मानदब फर सलग जाएगा थाप तक इसके पती को कमरे में बंद कर देते है सभी सांगसु के पती का हाथ बान कर उसे कमरे में बंद कर देते है ये खेयर ख्रानु जी है हुद लोग मेरे पटे के शादी शाद नहीं कर सकते हैं मैं किसी से शादी नहीं करूँगी, यह साफ बाट है बैलम मैं अपने शादी करूँ, फिर ठेरी भी शादी करवातूँगा सब किस तैह हो जाता है, भाई की शादी हो जाती है फिर वो दिन भी आ जाता है जब सांग सुकी शादी, वो लोग जबरदस्ती करने के लिए उसे मंड़ पली जाती है ऐसा मत करो, यह मेरे भीवी है मैं किसी से शादी नहीं करूँगी कैसे नहीं करेगी शादी, शादी थो तेरा बाप भी करेगा मैं करूँगा, मैं करूँगा शादी, पलेईस, कोई मेरे शादी, किसी अच्छा औरत से करवाद है चाप, बल खुल चाप फिर मा, सांग सु और उसकी पती से कहती है तुम लोगों का पच्छा मेरी खैड में है, आगर तुम लोगोंने कोई भी होश्यारी की, तो मैं इस बच्छे को मार दोंगी दोनों मा का रूप देकर हैरान हो जाते हैं, बच्चे के खातिर दोनों शाद हो जाते हैं, और शादी की रस में शुरू हो जाती है कि तबी सांगसु की सास पुलिस की साथ आ जाती है मा, सर्शु मा गई, मेरे मा गई मा प्लीज हम लोगों को पच्छा कर वापस ले चलो पुलिस सभी को गिरवतार कर लेती है बेटी के पच्छे को मानने की धमकी तो कोई चुडाल ही दे सकती है अरे तो ये चुडाली तो है ये सही बोर रहे हैं, ये और किसी चुडाल से खाम नहीं है तब ही उन लोगों का बच्छा भी आकर सांगसु के गले लग चाता है मा, तु सही समय पर आ गई, लेकिन तुझे कैसे पता चला कि यहां ये सब बोर रहा है बेटा, ये चाइनीज लोग ना होते ही दोके बाज है इन लोगों पर मुझे भरोसा नहीं था इसलिए मैंने तेरे फोन को हमेशा के लिए मेरे फोन से अटेच कर दिया था जिससे तेरे आसपास होने वाली सारी बात मैं सुनती रहूं उस दिन भी मेरी तेरे बात हो रही थी तो तेरा फोन आउन था बस आप समझ गई थी मुझे माफ कर दो नहीं, बुगल नहीं छिलिए माज़